जंग ना खाने के लिए सबसे बेहतर पेंट है ये, आपको बताता हूँ। ESDEE मेटालिक का जो पेंट है ये सबसे बेहतर पेंट है लोहे पे लगाने के लिए। अब मैं इसको आपको लगा के दिखाऊंगा कि किस तरह से होता है और पानी भी नहीं पकड़ता। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो ESDEE मेटालिक का पेंट है इसके लिए तो शाइन पेंट, शाइन नाम का ये टिनर बहुत ज़रूरी है इसमें मिक्स करने के लिए। इसमें पहले से एक कलर बैठा हुआ है गोल्डन ब्राउन, और उस ब्राउन गोल्डन ब्राउन को हटा के मैं अभी ये पेंट लगा के दिखाऊंगा। ये पेंट सबसे पहले मैं बता दूं कि ये metallic paint है। ये मेटालिक फुल शाइन का पेंट है, एकदम शाइन आता है, फुल शाइन आता है। मैंने मशीन के डिब्बे में थोड़ा सा डाल के अभी मैं टिनर डालना है। ये एनसी टिनर है क्योंकि ये इसको जल्द से जल्द सूखने के लिए ये डालना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ तो सिर्फ आप मशीन से इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आप ब्रश से रोलर से इस्तेमाल करेंगे तो ये अच्छा नहीं लगेगा। चलिए मिक्स करने के बाद मैं चला के दिखाता हूँ आपको। इस तरह से देख रहे हैं आप, गोल्डन ब्राउन पहले का जो कलर है उसके ऊपर मैं ESDEE मेटालिक ये कलर लगा दिया हूँ। अभी फाइनल में भी बता के बताऊँगा कि ये किस तरह से बन के निकल के आ गया है। ESDEE metallic super paint है ये देखिए, ये वाला जो है शाइनिंग, यही आपने देख के वीडियो को स्टार्ट किया था जो कि फुल शाइन है। हाँ, ये जंग नहीं पकड़ता, इसकी गारंटी भी मैं यहीं पे देता हूँ, इसलिए कि ये इसको बारिश आने के बाद ये किस तरह से हो रहा है ये भी देख दीजिए, दिखाता हूँ अभी मैं आपको। तो ये देखिए, बारिश आने के बाद मैंने इसको दो तीन दिन के बाद फिर से इसके ऊपर वीडियो बनाया तो इसको पानी ही नहीं पकड़ रहा। एक दिन दो दिन के वास्ते नहीं, ये लाइफ टाइम के लिए कोई पानी नहीं पकड़ता है पेंट। ये पेंट बहुत अच्छा आता है। अच्छा, तो इस तरह के वीडियो आपको देखने के लिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, प्लीज़ लाइक कीजिए ताकि आप मुझे खुशी दे सकें, और सब्सक्राइब कीजिए वो इसलिए कि आपको अच्छे अच्छे वीडियो आते रहें। बेल आइकन भी आप दबा दीजिए ताकि मेरे वीडियो सारे मिलते रहें।